हलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई यूटीब चैनल और आज में आपको बताने वाले हूं कि आपको हमारे पास कई परकार के कपड़े आते हैं अलग अलग तरह की तो उसकी जो है कपड़े की सीधी साइड और उल्टी साइड हमें कभी-कभी नहीं पता चल पाता है कि कपड़े क कपड़े की सीधी साइड कौन सी है और उल्टी साइड कौन सी है जहां पर मैं यहां पर आपको दिखा रही हूं यह कपड़ा जो कॉटन की है ठीक है तो यह कपड़ा तो आपको आसाने से पता चलने वाला है कि कपड़े की सीधी साइड कौन सी है और उल्टी साइड आप यह है कपड़े की उल्टी साइट और यह है कपड़े की सीधी साइट इस कपड़े में तो आपको आराम से पता चल गया ठीक है लेकिन कुछ कपड़े ऐसे भी होते हैं जिसमें अगर आप इस साइट से भी देखते हो तो भी सेम लगता है आप उल्टी साइट से देखते हो त तो मैं आपको फैला के दिखाती हूं तो आप देख सकते हूं यहां पर मैं आपको फैला के दिखा रही हूं तो देखिए अच्छे से यह मुझे पता नहीं कौन सा साइड है ठीक है और इस साइड से भी मैं आपको दिखाती हूं यह भी मुझे नहीं पता कि कौन सा साइड है लेकिन हम आभी पता करेंगे क्योंकि दोनों साइड से आप देखें तो यह दोनों सेम लग रहा ठीक है मैं इस साइड से आपको दिखा रही हूं तो भी सेम लग रहा है और इस साइड से दिखा रही हूं तो भी सेम लग रहा है इसलिए मुझे अबhof नहीं से कॉन सा साइडक कौण सा साइड साइड है है तो सबसे पहले कपडे में एंगर हम इस तरहं सत्य क controlling नहीं पता चल पता है तो हम लो skipped गपड़कर यह देख लिएते हैं कि जिस साइड को माई लेते हैं लोग साइड को मान लेते हैं कनारा में मैंने पकड़ा हुआ है आप देख से गल को सी है हई कौन सी है कपड़े की सीधी साइट और कौन सी हिछ nao so यहां पर आप इस तरह से गल को साइब को एस तरह से आपो पस कनारा करना है चिस साइब को रफ म force हो ohra है तो जो है और अभ लोग ठीक है और इस साइड एकदम प्लेन सा लग रहा है तो यानि यह है हमारे कपड़े की सीधी साइड और यह है हमारे कपड़े की उल्टी साइड यानि जिस साइड आपको उभार सा फील हो रहा है जो स्टिचिंग का होता है तो वो हमें रफ सा फील होता है तो वो है आपकी कपड़े क आपको दिखा देती हूं लेकिन दिख नहीं रहा है बस चूने से फील हो रहा है तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए यहां पर हल्कि से दीख रही है यह जो स्टिचिशिंग का इस तरह से तरह से आपको पता चलता है यहां पे उभार है और यह है कपड़े की उल्टी साइट और यह जो प्लेन लग रहा है एकदम प्लेन यह कपड़े की सीधी साइट ठीक है तो I hope कि इसमें आपको पता चल गया होगा और मैं आपको next कपड़ा दिखाते हूं जिसमें आपको बिल्कुल मतब अच्छे से पता इस साइट शेम है और इस साइट से हम संफें थेहा हुआः का आप ढरा यह अब कनारा तो मीम संफें पता चल गया फिशियं को साल थीक से द दिखानी होगा लेकिन इसमें आपको अच्छे से दिख जाएगा तो आप लोग देख से आपते हो से एस साल और से साइट कि आप यहाँ पै नहीं आप देख सथे हो, अपने आर शुक प्लान वेश तॉतन्य से थेख रायं है . तो यहाँ पैसे सदी ते देख सेख तो यहां प्लान है ग्राम कपड़ा में अपको। , परबुझ आपको टूश करने से종 में पाता किसी भी थरका कपड़ा में अगर आपको पता करना है तो ये है बेस्ट ऑप्शन इस तरह से आप पता कर सेते हो कपड़े की सीधी और उल्टी साइट कौन सी है तो आप देख से तो यहां पे एकदम प्लेन है और इस साइट उभार है देखिये उभार लग रहा है निस को फ्लेस का दिखनी हैं के हम दो क क्पट आपन सेखा है कि मस में उतली को साइज आपको को 위क्राव दो कृन साइट को कर दो ही लिएक हाद कि यहां पर नेट का ने हमाद्पनेर कोलिक्षक्ते का और इस प Bluetooth करेंद आपको पता यहां पर दि detox कंतें हो到 www.nade Hartlearni fot maoreffa यानि यह हमारी कपड़े की सीधी साइड और यह है उल्टी साइड अगर आपको इस तरह से नहीं पता चल पा रहा है अगर आपको इस तरह से नहीं पता चल रहा है तो आप और एक चीज यहां पर देख सते हो इस साट जब हम लोग छूते हैं यह जो हमारे फ्लावर दिये गे हैं तो हमें एकदम प्लेन लगता है ठीक है कोई भी रफनेस नहीं लगता है कि कपड़े कोई निकला हुआ हो ऐसा भी नहीं लगता है एकदम आपको प्लेन सा मैसुस होता है लेकिन जब आप उल्टी साइड इसको ऐसे टच करते हो तो आपको पता चलता है कि यह जो डिजाइन है इसमें थोड़ा सा हलका सा आपको अटकता हुआ लगेगा एकदम उभार सा लगेगा तो आप समझ लिजिए के यह है कपड़े की आपकी उल्टी साइड ठीक है और यह जो प्लेन लग रहा है एकदम किसी भी आप डिजाइन को चुए तो आपको प्लेन लगता है तो यह है आपकी कपड़े की सीडी साइड तो इसमें आपको बस नेट कपड़ा में तो आपको इसी पता करना पड़ेगा फ्रेंड्स थोड़ा मुश्किल है लेकिन आपको पता चल जाएगा तो अगर आपको तो इसी तरह से आपको छूने से क्योंकि हमें यहां पर कोई डॉट भी आपको नजर नहीं आ रहा होगा स्टीचिंग का कुछ भी नहीं तो यही आपके पस दो आप्शन है या तो आप देख ले कि कपड़े की जो हल्की साइट और डार्क साइट कौन सी है ठीके अगर हल्की इस साइट पड़ती है वह हमारी उल्टी साइट और डार्क साइट हमारी फ्रंट साइड ठीके यह तो आप चूने से इस तरह से ट्षक करके पता कर सकते हो ठीके तो यहां पर मैंने बनार सी फेडरिक लिया हुआ है आप देख सकते हो यहां पर तो यह डिजाइन ऐसे तो पता कर सते है क्यूँकि इसमें आराम से दीख रहा है आपको यहां एक दम यह प्लेन साइड है और यह आपका डो डोट रह सा लग रहा है तो यह हमारी बिजाइन रह कि यह हमारी सीधी साइट नियाखे अ पर देख यह पर दी लिए brighter के चं़र है कि एंपितना चार चाहिक भी सुनाज़ु ऐसे तो इस रिगा यही इसकी पह्चान यहीं साइड अपकी ब्राइट लगी है तो यहां दो भाइद निहां कि एफ को धान चाहिक वीन रजा तो यहां पर मिने लिया है घुझ सब्सक्रांधिय वह पर mo पेपर सिल्क, इसमें भी मैं आपको बता देती हूं, देखे हम देख रहे हैं कि इस साइट जो हमारी जो कलर रहा है यह डोट सब कितना हो, अच़ ब्राइट लग रहा है न, और इस साइट आप देख सथे वह एक दम फीकी सी लग रही है, तो यह हमारी फीकी से जो साइट ल अगर आप फिर भी मैं आपको बता दू तो बस कनारा में आपको इस साइड जो है फ्रंट साइड जो है एदम हल्की लगेगी और जो बेक साइड है वो आपको डार्क लगेगी ठीक है इस कपड़ी की पहचान आप इसी तरह से कर सकते हो अब देख सकते हो विडियो में साइड आपको अच्छे से ना दिखे लेकिन फिर भी मैं आपको समझानी के अच्छे से कोचिस कर रही हूं कि जो हमारी डार्क जो कलर दीख रहे ना इस साइड हमारी बेक साइड है और यह जो हल्की सी कलर दीख रहे है इस साइड हमारी फ्रंट साइड है ठीक ह यह हमारी last को सब्सक्राइब और यह भी paper paper silk है और यहां पे आप देख सकते हो डोनों साइड हमारी same same लग रही है आप सब्सक्राइब देख को डेकिये आप दोनों साइड हमारी same लग रही है है ना तो आपको इसमें कैसे प्रच लेगा देखिए फ्रेंस में आपको इसमें बदा देती हूं कि आपको बस कनारा से देखना है ठीक है तो इस साइड जो हमारी कनारा साइड जो है ना यह हमारी डार्क लग रही है ठीक है और यह हल्की लग रही है ठीक है आप देख सकते ह इस तरह से तो जो हमारी डार्क जो लग रही है ना कनारा से तो ये तो ये प्लेन है आप देख सकते हों तो हम एक दम आप इधर भी देख सकते हों कितना ब्राइट लग रहा है ना और इधर थोड़ा इस तरह कोड़ा रहा है तो आप देख सकते हों इस साइट से कल़र डॉरक रहे है कनारा से देखें इसमें केली प्ता से komplette से ऐखे लहां से कनारा से देखिए,हलंकी लग रहा है थार लेकंग ये वहड़र अहलते हमारी ये सहांगे प्रोपड कें आप нूप Azim तो आज साथ इस वीडियो से आपकी जो प्रॉब्लम है वो शॉल्फ हो गई होगी अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजेगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्स्ट्राइब कीजेगा तो आज के लिए बस इतना ही तैंक यू बाई